हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है IoT. आज से हमारी IoT की क्लासेस स्टार्ट होंगी, ठीक है, जिसमें हम छह चैप्टर्स के बारे में जानेंगे। Introduction of IoT, actuator and sensors, connectivity, programmings and of self introduction, जो हमारा सिक्स चैप्टर में से एक है। हम यहाँ पर बेसिकली तौर पे आज पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम ये जानेंगे कि IoT होती क्या है। ठीक, IoT के बारे में जानेंगे कि हम IoT हो होती क्या है, इसका यूज कहाँ किया जाता है, ठीक है, और इसका कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे पहले हम ये जान लें कि IoT है क्या। जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ लाइंस लिख रखी हैं कि IoT का मतलब है एक स्मार्ट गैजेट का ग्रुप होना, जिसके हेल्प से हम इंटरनेट से कनेक्टेड डिवाइस में डेटा शेयर और रिसीव कर सकते हैं। देखो, IoT की जब हम बात करते हैं, इसका मीनिंग यही है, Internet Of Things, मतलब ऐसी चीज़ें जो इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होती हैं और उसके माध्यम से डेटा को शेयर और रिसीव करती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम जब स्मार्ट गैजेट्स की बात करते हैं तो स्मार्ट गैजेट्स कहने के मीन क्या हो गया, हमारा स्मार्ट एसी होना। ठीक, स्मार्ट एसी बात कर ले हम, यहाँ हमसे कह सकते हैं स्मार्ट टीवी कह सकते हैं। ठीक है, बेसिकली तौर पे वो चीज़ें जो हम इंटरनेट से कनेक्टेड होती है हमारे डिवाइसेस, या फिर जिनका इस्तेमाल हम इंटरनेट के माध्यम से डेटा को शेयर या रिसीव करने के लिए करें। ठीक है, वही अगर हम बात करें कि IoT डिवाइसेस क्या क्या हो सकती हैं, ठीक, या फिर इनका यूज कहाँ कहाँ करते हैं, तो IoT डिवाइस जैसे मैंने कहा smart A C, smart T V, use करने की बात करी जाए तो हम इसे हम यूज स्मार्ट सिटीज़ में करते हैं, स्मार्ट सिटीज़ में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन हमारी डेली लाइफ में हम IoT डिवाइसेस के इर्द गिर्द ही होते हैं, बट हमें पता नहीं होता कि ये एक IoT डिवाइस है। ठीक है, ऐसे आने वाले चैप्टर्स में हम ये देखते चले जाएंगे कि कौन कौन सी हमारी IoT डिवाइसेस हैं, डेली लाइफ में हमारे कौन कौन सी चीज़ें IoT की कॉन्सेप्ट पे काम करती हैं और कौन कौन सी नहीं। ठीक, बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ IoT की। ठीक, हिस्ट्री ऑफ IoT की जब हम बात करते हैं तो एक नाम जो हमेशा से आता है कि हिस्ट्री ऑफ IoT, मतलब IoT का जो कॉन्सेप्ट रहा है, कॉन्सेप्ट बेसिकली तौर पे, या मैं कहूँ IoT वर्ड जो सबसे पहले किसने यूज किया था वो थे केविन आर्टसन, जिन्होंने इसका इस्तेमाल किया था और नाइनटीन नाइंटी नाइन में किया था। बट इससे पहले भी एक थ्योरी है, या मैं कहूँ इससे पहले की भी एक बात है कि नाइनटीन एटी टू में, ठीक, एक यूनिवर्सिटी थी आपकी, वहां पे एक कोक मशीन लगाई गई थी नाइनटीन एटी टू में। ठीक, और ये इकलौती ऐसी मशीन थी उस टाइम पे जो एक इंटरनेट कनेक्टेड डिवाइस था।
जो एक इंटरनेट कनेक्टेड डिवाइस था आपका। ठीक, देखा जाए तो ये उस टाइम का पहला एक IoT डिवाइस था नाइनटीन एटी टू में, लेकिन इसको कोई नाम नहीं दिया गया था, बस उसको उस टाइम पे एक टेक्नोलॉजी बोल दिया गया था कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, एक ऐसा डिवाइस जो इंटरनेट से कनेक्टेड है। ठीक, नाइनटीन नाइंटी नाइन में केविन हॉर्स ने सब चीज़ों को देखा, उसे एनालिस किया और उन्होंने एक नाम रखा IoT, जिसे बोला गया Internet Of Things, ऐसी चीज़ें जो इंटरनेट से जुड़ी होती हैं हमारी। ठीक, फिर यहाँ पे हम समझेंगे कि अब कैरेक्टरिस्टिक समझेंगे IoT डिवाइस के बारे में, उनके एप्लीकेशंस के बारे में, इकोसिस्टम में उसकी कैसी क्या यूज होती है। ठीक है, जिसमें जैसे हमारा सबसे पहला टॉपिक आता है कनेक्टिविटी। ठीक, कनेक्टिविटी कहने का मीन क्या है कि जब एक डिवाइस को दूसरे डिवाइस के साथ जोड़ा जाएगा तो उस बीच हमें किन किन चीज़ों का बात या किन किन चीज़ों रूल्स या टर्म्स की हमें ध्यान रखना है। ठीक, जिसमें सबसे पहले हमारा टॉपिक आता है ऑलवेज online. ठीक, ऑलवेज online कहने के मीन क्या हो गया, जैसे हमारा सी सी टी वी कैमरा। ठीक, अब जैसे सी सी टी वी कैमरा है, सी सी टी वी कैमरा अगर हमेशा ऑन रहेगा तभी वो चीज़ों को रिकॉर्ड करेगा। ठीक, लेकिन अगर उसे बंद कर दिया जाए तो चीज़ों को रिकॉर्ड ही नहीं करेगा। ठीक है, कहने का मीन क्या है मेरा कि आज के टाइम में जितनी भी सी सी टी वी कैमरा आते हैं, जितने भी, वो दो टाइप के आते हैं। एक आता है रिमोटली, आप इसे रिमोट एक्सेस कर सकते हैं, ठीक, या फिर जहां पे भी आपने लगा रखा है वहां पे आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। रिमोट एक्सेस कहने का मीन क्या है मेरा कि मान लीजिए कि आप कानपुर में हैं, ठीक, कानपुर के घर में आपके कहीं पे सी सी टी वी कैमरा लगा हुआ है। ठीक, अब आप दिल्ली में हैं इस समय, ठीक है, अब आप देखना चाहते हैं कि जो मेरे घर में जो सी सी टी वी कैमरा लगा है वो वहाँ पे क्या हो रहा है, आप चेक करना चाहते हैं अपने घर में, तो आप दिल्ली से बैठे बैठे अपने फ़ोन में एक ऐप जो उस कंपनी का या फिर उस डिवाइस का ऐप होगा, उस ऐप के माध्यम से आप वो देख सकते हैं कि भैया मेरे घर में क्या क्या हो रहा है। लेकिन इसके लिए क्या होगा कि आपका जो ये सी सी टी वी कैमरा है ये हमेशा कनेक्ट होना चाहिए इंटरनेट से, हमेशा ये एक नेटवर्क से कनेक्ट होना चाहिए। ठीक, वो भी ऐसे नेटवर्क से जिससे आप ईजिली तौर से कनेक्ट हो सकें। ठीक, अगर ये कनेक्शन नहीं होगा या वो सी सी टी वी कैमरा आपका online नहीं है, ठीक, तो आप अपने सी सी टी वी कैमरे से जुड़ नहीं पाएंगे या कनेक्ट नहीं हो पाएंगे, तो इसकी वजह से आप उस डिवाइस से कांटेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, उससे आप कनेक्टिविटी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इसीलिए कोई भी IoT डिवाइस अगर एक दूसरे से वो कनेक्टेड है तो उसे हमेशा online होना बड़ा ज़रूरी है। ठीक है, फिर बात करी जाए वेरियस कनेक्टिविटी प्रोटोकॉल्स, जैसे कि हम IT rules में हमने ये पढ़ा भी था कि प्रोटोकॉल्स बेसिकली क्या होते हैं, हमारे सेट ऑफ रूल्स होते हैं।
ठीक, सेटअप रूल्स करने का मीन ये एक रूल, या मैं कहूँ ऐसे रूल्स जिनका इस्तेमाल कनेक्टिविटी के टाइम पे किया जाता है। ठीक, कनेक्टिविटी के टाइम पे रूल्स करने का मीन क्या हो गया कि अगर मेरा एक डिवाइस दूसरे डिवाइस से जब कनेक्ट होगा तो उस बीच क्या होना चाहिए, डेटा का सेंड भेजना, डेटा को सेंड करना या रिसीव करना, वो किस रूल के अंडर होगा। ठीक, डेटा अगर आ रहा है तो वो कैसे आएगा, कौन से प्रोटोकॉल के अंदर आएगा या फिर कौन से मॉडल के तहत आएगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें इन पर डिपेंड करती है। ठीक, आगे हम इसके बारे में और डिस्कस करेंगे। यहाँ पे कुछ मैंने एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे WiFi, Bluetooth, Zigbee, cellular network, ठीक, और एक हमारा low power wide area network, ठीक, इसे एल पी डब्ल्यू वैन भी कहा जाता है। ठीक है, एक काम आप लोग और करना, जब आप लोग नोट्स बनाने अपने वक्त, नोट्स बनाते वक्त आप ये करना कि जहाँ पे भी शॉर्ट फॉर्म और फुल फॉर्म आए उसे एक पर्टिकुलर कहीं पेज पे नोट डाउन कर लेना। फुल फॉर्म आप हेडिंग डाल देना और उस फुल फॉर्म हेडिंग के यहाँ पे आप उसे कहीं नोट कर लेना। ठीक, इससे आपके लिए हो जाएगा कि जहाँ पे भी अगर आपको फुल फॉर्म्स की अगर नीड पड़ती है या ढूंढना पड़े तो आप तुरंत उस चीज़ को निकाल सकें। ठीक है, फिर हम बात करें सेंसर्स और एक्चुएटर की। ठीक, बात जब हम सेंसर और एक्चुएटर की करते हैं तो एक चीज़ जो बड़ा क्लियर है, जो हमने हार्डवेयर में भी समझा था, ठीक, जैसे हमने एक चीज़ मैंने आपको I T device में हमने पढ़ा था कि हार्डवेयर क्या है, बेसिकली हमारा एक होता है इनपुट, एक होता है हमारा आउटपुट और एक होता है हमारा प्रोसेसर, जिनका काम क्या है। इनपुट क्या कहता है, डेटा को रिसीव करता है। अब डेटा रिसीव करने में क्या होगा, इंस्ट्रक्शन देना, जैसे कि हमारा कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, हम इसकी मदद से computer को इंस्ट्रक्शन देते हैं या हम computer को ये बताते हैं कि मुझे ये ये चीज़ें करनी है। ठीक, फिर इनपुट से डेटा कहाँ चला जाता है, प्रोसेसर के पास, प्रोसेस होने के लिए। ठीक, उसके बाद ये प्रोसेस डेटा आउटपुट के पास चला जाता है, जो डेटा को हमें डिस्प्ले करने का काम करता है या शो करने का काम करता है। वही चीज़ हमारा IoT इकोसिस्टम में भी होता है, बट थोड़ी अलग चेंजिंग पे। यहाँ इनपुट की जगह हम सेंसर्स बोलते हैं, हम यहाँ पे इसको सेंसर्स बोलते हैं। कहने का मीन क्या हो गया, सेंसर एक प्रकार का ऐसा डिवाइस है जो या तो फिजिकल या फिर एनवायरमेंटल कंडीशन का पता लगाता है और उसके अकॉर्डिंग डेटा को मेजर करता है। ठीक, कहने का मीन क्या हो गया, जैसे आपका स्मार्ट एसी, ठीक, स्मार्ट एसी में आपका बेसिकली टेम्परेचर सेंसर होता है। ठीक, ये आपका इसमें टेम्परेचर सेंसर होता है स्मार्ट एसी में। ठीक है, ये करता क्या है, इसका बेसिकली काम क्या होता है कि एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग टेम्परेचर को अप एंड डाउन करना, इसका काम ये होता है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर एसी लगा है, स्मार्ट एसी लगा है, ठीक है, जिनमें फंक्शनलिटी क्या दी गई है कि अगर आपके रूम का टेम्परेचर बीस डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर की ओर जाता है, ठीक, आपका एसी ऑन हो जाएगा। ठीक, साथ में क्या होगा, वो रूम के टेम्परेचर को तुरंत डाउन करने लगेगा। ठीक, और जैसे ही आपके रूम का टेम्परेचर दस डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे जाएगा, ठीक, तुरंत क्या होगा, एसी अपने कूलिंग सिस्टम को, ठीक, कूलिंग सिस्टम को ऑफ कर देगा।
एसी पूरा नहीं ऑफ होगा, वो तो डिपेंड करता है कि एसी कैसा है या उसकी फंक्शनैलिटी कैसी है, बट वो कूलिंग सिस्टम ऑफ कर देगा, ठीक है। फैन उसका चलता रहेगा कंटिन्यू, लेकिन कूलिंग सिस्टम बंद हो जाएगा, ठीक। और वो इस टेम्परेचर को मेंटेन करके चलेगा, बीस डिग्री और दस डिग्री के बीच में वो मेंटेन करके चलेगा, ठीक। ये चीज़ें हमें एसी को बतानी नहीं होती है, एसी अपने आप उस चीज़ को डिटेक्ट करता रहता है, ठीक है। और ये कर कैसे रहा है? सेंसर के माध्यम से, ठीक। अब या ऐसे कह सकते हैं सेंसर एक ऐसा डिवाइस जो चीज़ों को सेंस करता है, ठीक है। कैसे करेगा? या तो वो फिजिकल के माध्यम से कर सकता है या तो वो एनवायरमेंटल के माध्यम से कर सकता है, ठीक। फिजिकल की बात अगर हम करें तो आपका स्मार्ट वॉच होता है जो बेसिकली फिजिकल तौर पे वो करता है। जैसे स्मार्ट वॉच में आपके हार्ट बीट सेंसर लगे हुए, हार्ट बीट को बताता है कि हार्ट बीट पल्स कितनी आ रही है, ऑक्सीजन लेवल आपकी बॉडी में कितना है, ये सब सारी चीज़ें बताता है। तो ये फिजिकल के थ्रू बताता है। आप कभी नोटिस करना, स्मार्ट वॉच अपना लेना और उसे पीछे पलट के देखना, उसमें लाइटिंग चलती रहती है और वहीं पे सेंसर्स भी लगे होते हैं, ठीक है। फिर हम बात करें अगर एक्चुएटर की, तो एक्चुएटर हमारा क्या होता है? आप ऐसे समझ लीजिए कि एक्चुएटर हमारा एक फिजिकल थिंग है जिसका इस्तेमाल हम चीज़ों को रिमोटली कंट्रोल करने के लिए करते हैं या रिमोटली वर्क कराने के लिए करते हैं। अब कहने का मीन क्या हो गया मेरा, जैसे मान लीजिए कि आ, आपका ब्लूटूथ होता है, नेकबैंड होता है आपका, ठीक है। नेकबैंड में आपका ब्लूटूथ सेंसर लगा होता है, नेकबैंड में आपका एक ब्लूटूथ सेंसर लगा होता है, ठीक है। अब ब्लूटूथ सेंसर ऐसे तो अपने आप एक्टिवेट नहीं हो सकता, आपको पावर बटन दबाना होता है, ठीक। तो ये आपका एक्चुएटर के तौर पे होता है। जैसे आप पावर बटन दबाते हैं आपका ब्लूटूथ एक्टिवेट हो जाता है, ठीक, या एक्टिव हो जाता है, जिसके बाद उसे जो भी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है वो उससे कनेक्ट हो जाता है, ठीक। कनेक्टिविटी में ह्यूमन का कोई रोल नहीं है। रोल क्या है? उस डिवाइस को बस ऑन करना, ये ह्यूमन का सिर्फ इतना रोल है, डिवाइस को ऑन करना। बाकी जो कनेक्टिविटी हुई उसमें ह्यूमन का कोई रोल नहीं है। बाकी फिर उसके बाद जो डेटा का शेयर हो रहा है, जो शेयरिंग करी जा रही है, जो रिसीविंग करी जा रही है, उसमें कोई इसमें ह्यूमन का रोल नहीं है, ठीक है। और IoT के एक कॉन्सेप्ट में ये भी है कि ह्यूमन का उसमें इंटरेक्शन या ह्यूमन का जो रोल है वो उसमें ना के बराबर हो, नेग्लिजिबल हो आपका, उसमें हो ही ना, ठीक। मशीन अपने आप ही कनेक्ट हो रहे, मशीन अपने आप ही डेटा का रिसीविंग कर सके या सेंडिंग कर सके, ह्यूमन का उसमें रोल ना हो। IoT का कॉन्सेप्ट ये भी है, ठीक है। तो एक्चुएटर हमारा क्या हो गया? एक्चुएटर क्या है हमारा? एक फिजिकल थिंग्स है जिसका मीन क्या है, वो रिमोटली कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं इसका इस्तेमाल? हम मोटर को एक्टिवेट करने के लिए कर सकते हैं, वॉल्व्स को ओपन करने के लिए कर सकते हैं, डिजिटल कमांड्स देने के लिए कर सकते हैं, मतलब बेस ऑफ रूम टेम्परेचर, ठीक है। फिर अब करने जैसी जितने भी ये वर्क हैं ये सब किसके होंगे, इंटरनेट के माध्यम से होंगे। ठीक, अब इंटरनेट तो सिग्नल रिसीव करेगा, उसी के बिहाफ पे सारे काम करेगा। जैसे कि आपको शायद अगर याद हो, बीच में एक बार एसी का एक एडवर्टाइजिंग चला था कि आप अगर ऑफिस से निकल रहे हैं, ठीक है, आपके रूम में जो एसी लगा है, आप अपने फ़ोन से ही एसी को ऑन कर दीजिए, घर पहुंचते पहुंचते आपका रूम ठंडा हो जाएगा। ठीक, उस कंडीशन में क्या हो रहा था, आपके फ़ोन में उस पर्टिकुलर डिवाइस का एक एप्लीकेशन पड़ा था जो एक्चुअली में एक एक्चुएटर के तौर पे काम करेगा। ठीक है, उसने क्या किया, एसी से, मतलब उस डिवाइस जो एप्लीकेशन है आपका, उसने एसी से कनेक्टिविटी करी, मतलब कनेक्शन लिया, और उसके बाद ऐप के थ्रू कमांड दिया गया, डिजिटल कमांड जो यहाँ पे आपको कह रहा है। ठीक, एक डिजिटल कमांड दिया गया। अब डिजिटल कमांड जब एसी के पास गया, वो एसी चालू हो गया, ऑन हो गया हमारा एसी। ठीक, अब जब तक आप घर पहुंचे तब तक आपका रूम ठंडा हो गया। ठीक है, ये कैसे मेरा काम हुआ, ये हमारा एक्चुएटर से रिलेटेड काम हो गया। ठीक है, फिर इसी तरीके से हमारा एक होती है यूनिक आइडेंटिटी। देखिए एक चीज़ ये भी है कि कोई भी डिवाइस इंटरनेट के माध्यम से अगर वो कनेक्ट हो रहा है, ठीक है, या वो किसी भी नेटवर्क के मीडियम के थ्रू अगर वो कनेक्ट हो रहा है, तो ये बहुत कोई कॉमन चीज़ है कि उस डिवाइस की अपनी एक आइडेंटिटी होगी। ठीक है, जैसे कि हमें दो चीज़ें पता है, एड्रेस की अगर हम आइडेंटिटी की बात कर लें या हम एड्रेस की बात कर लें, ये दो टाइप के होते हैं। एक होता है आपका I P address और एक होता है आपका मैक एड्रेस। ठीक, I P address हमारा एक टेम्पोररी एड्रेस होता है जो by location by location change होता रहता है, और मैक एड्रेस हमारा फिजिकल एड्रेस होता है जो हमारा फिक्स होता है, वो कभी चेंज नहीं होता। ठीक, इसी तरीके से IoT डिवाइसेस में भी जितनी, या मैं कहूँ जो IoT नेटवर्क है मेरा, IoT इकोसिस्टम है, उसमें जितनी भी डिवाइसेस कनेक्टेड हैं या जितनी भी डिवाइसेस एक दूसरे से कनेक्ट होंगे, उन सबकी एक स्पेशल आइडेंटिटी होगी। ठीक, अब उस स्पेशल आइडेंटिटी का यूज किस लिए किया जाता है, उस डिवाइस को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। ठीक, उस डिवाइस से कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है, या उस डिवाइस को मैनेजमेंट के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, तो किसी भी डिवाइस का, इवन मैं IoT डिवाइस नहीं कहूँगा, इवन ऐसे नॉर्मल भी अगर वो IoT डिवाइस नहीं भी है तो उसका यूनिक आइडेंटिटी होना जरूरी है किसी डिवाइस का, अगर वो इंटरनेट से कनेक्टेड है तो। ठीक, अगर यूनिक आइडेंटिटी नहीं होगा तो हम उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, उससे कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे और ना ही उसे हम मैनेज कर पाएंगे। ठीक है, फिर हम बात करते हैं डेटा प्रोसेसिंग और एनालिसिस का। ठीक, जिसमें हमारा पहला टॉपिक है एनालिटिक्स कैपेबिलिटीज। ठीक, देखो IoT में एनालिटिक्स कैपेबिलिटीज का सीधे सीधे मीन क्या होता है, ये बेसिकली एक इकोसिस्टम है जिसमें इंटरकनेक्टेड डिवाइस होते हैं। ठीक है, जिनका काम क्या होता है, डेटा को जनरेट करना। ठीक, और इस जनरेट डेटा को एनालिस करना।
ठीक है। और एनालिसिस कैसे करेगा, या तो उसके पास वेरियस टेक्निक्स होंगे या फिर वो बाय टूल्स की मदद से करेगा, ठीक। अब कौन सा डेटा हो सकता है या फिर किस डेटा के टाइप्स को ही कर सकता है, तो बेसिकली तौर पे ये डेटा के पैटर्न को समझता है और उस पैटर्न के अकॉर्डिंग वो डिसीजन मेक करने के लिए आपको एक डेटा जनरेट करके दे देता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे मेरा इंस्टीट्यूट चलता है, तो जैसे कि मुझे कोई स्टेप लेना है कि भाई मुझे इंस्टीट्यूट में कुछ चीज़ें चेंज करनी है, डिजिटलाइजेशन मुझे करनी है, तो मैं पहले एक साल का पूरा डेटा उठाऊंगा। अब एक साल में डेटा में क्या है कि मैं देखूंगा कि बच्चों का किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है, कि अगर वो online क्लास के लिए ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं कि ऑफलाइन क्लास के लिए ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है, उन्हें live क्लासेस ज़्यादा चाहिए या फिर उन्हें रिकॉर्डेड क्लासेस ज़्यादा चाहिए, ठीक। मैं इस चीज़ का एनालिसिस करूँगा, ठीक है। अब इस एनालिसिस के बिहाफ पे मैं अपने आने वाले टाइम में आगे जो मैं जो भी मैं चीज़ में चेंजमेंट करना चाहता हूँ उसके बिहाफ पे मैं डिसीजन ले लूँगा, ठीक है। और यही एनालिसिस या मेरे को यही डेटा का जो जनरेट हुआ है जिसे मैंने एनालिसिस किया है उसकी बिहाफ पे मैं गलत डिसीजन लेने से बच जाऊंगा, ठीक। ये है इसका एनालिटिक्स कैपेबिलिटीज, ठीक है। वही अगर हम एज कंप्यूटिंग की बात करें तो एज कंप्यूटिंग कहने का मीन क्या है कि ये बेसिकली तौर पे एक सेंट्रलाइज्ड क्लाउड सर्वर होता है, पहली चीज, ठीक है, जिसका काम क्या है, डेटा को, ठीक है, प्रोसेस कराना, ठीक, और प्रोसेस होने के बाद एनालिसिस कराना, ठीक, और उसके बाद उसे स्टोर करना, ठीक है। लेकिन जो मेन चीज है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है इसके में, कि जो भी डेटा प्रोसेस हो रहा है वो सोर्स के पास ही होगा। कहने का मीन क्या है, जैसे मान लीजिए मेरा डेटा मेरे सिस्टम से ही जनरेट हुआ, ठीक, और सिस्टम ही मेरा सोर्स है, तो वो कोई डेटा को लेके नहीं जाएगा, सिस्टम में ही डेटा को वो प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करने के बाद उसकी प्रोसेसिंग को क्लोज करके अब वो क्या करना चालू कर देगा, एनालिसिस करेगा, ठीक है। और एनालिसिस करने के बाद वो उस उसी जगह पे उसी सिस्टम को, मतलब या मेरे को उसी डेटा को वो स्टोर कर देगा, ठीक। ये चीज हमारी एज कंप्यूटिंग कहलाती है, ठीक है। तो बेसिकली तौर पे एज कंप्यूटिंग क्या है हमारा, एक सेंट्रल सेंट्रलाइज्ड क्लाउड सर्वर होता है जिसका काम क्या है, डेटा को not only ये प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करने के बाद एनालिसिस भी करेगा और स्टोर भी करेगा। लेकिन ये सारी चीज वो कहाँ पे करेगा, डेटा के सोर्स के पास ही करेगा और कहीं नहीं करेगा, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कम्युनिकेशन और इंटरऑपरेबिलिटीज की, ठीक। तो आज की क्लास में मैंने इतना ही पढ़ाया है, बाकी हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। आप इन नोट्स को देख लीजिएगा, प्रॉपर समझ लीजिएगा। कोई भी अगर आपको डाउट हो तो जरूर हमें बताइएगा, ठीक, हम उसे जरूर क्लियर करेंगे आगे।